नमस्कार पोल खुल पोस्ट में आपका स्वागत है इस वक्त हम मौजूद हैं सिंग्रॉली जिले के माजन मोड सर्किट हाउस में जैसा कि आप हमारे आज पास देख सकते हैं इधर की भाजपा युवा मोर्चा की गाड़ियां खड़ी हुई हैं चारो तरफ आप देख सकते ऩाली हैं की टू विलर फौर खड़े हुए हैं इनसे जो कार्य करता है हुए हैं स Même देखेंगे और जानने का प्रयास और किके लिए एंदर आहिए हम्य हम जैसा कि आप देख रहे हैंhof reas के लिए और हमारे चारो तरप जो हैं भाजपा युवा मोर्चा के कारिय करता है इस कि वज़े से लोग बाहर निकल नहीं पा रहे हैं और बहुत से समाज में करने का प्रयाष कर रहे हैं उसी में जहां तक हमारा मानना है कि युवा मोर्चा भी इसी कारे के लिए आगे आाया हुआ है आईए बात करेंगे युवा मोर्चा के पदाधिकारियों से और जानने का प्रयास करेंगे कि यह कब से कर रहे हैं और कितने दिनों तक चलेगा हम जुड़ रहे हैं इस वक्त भारती अंता पाड़ी हुआ मोर्चा के जिला ध्यक्ष विनोच चौबे जी से आईए हम उनसे बात करेंगे नमस्कार बहुत-बहुत धन्यवाद आपको यह कार्याप कितने दिनों से चला रहे हैं यह वि हम लोगोंने सेवा ही संगठन अभियान के दूसरे चरण में भारती जनता युबा मोर्चा के द्वारा हमारे भारती जनता पार्टी के सस्वी प्रदे सद्यक्ष मानि विश्णूदत सर्मा जी के आहवान पर एवम युबा मोर्चा के हमारे सस्वी प्रदे सद्यक्ष मान यह 13 वे दिन हम लोग हर जरूरत मंद लोगों को नेसुलक दोपर का भोजन और साम को नास्ता एवं काढ़ा जो पुलिस के जवान हर चवराहों पर सुरक्षा में लगे हैं कोरोना की चैन को तोड़ने में महत्वपुण भूमिका निभा रहे हैं साथ ही उनको हर चैपत्रकार हूँ उनके आपिस तक भी जाने का काम युवा मूर्चा कर रहा है वो भी इस देश के चौथे स्थम्भ हैं और लगातार कोरोना के चैन को तोड़ने में उनकी भी बहुत महत्वपुण भूमिका है तो लगातार हम लोग उन तक पहुंचाने का चाय काड़ा नास्ता ये सब भिजवाने का काम कर रहे हैं अभी तक आपके हिसाब से कितने लोग तक आप पहुंच चुके हैं और कितने लोगों तक बाकी हैं अभी जो हम लोगों का एक आकड़ा है लगभग हम लोग जीले में देखा जाये तो जो 300 पैकेट के हिसाब से ह तालिस सो चार हजार लोगों के बीच युवा मुर्चा इस अभियान में अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच रहा है साथ ही यहां तक तो हम लोग हर जरुत मंद लोगों को जैसे ट्रामा चिकेसाल है जो अपना ट्रामा हस्पिटल हो गया जिला चिकेसाल हो गया हिराव जो हम लोगों ने कोरोना हेल सहाथा हेल्प डेक्स बनाया है युवा मूर्चा के द्वारा उन पर दिये गए नंबरों पर जो लोग प्ञों कर रहे हैं और ऐसे परिवार तक युवा मूरचा भोजन पहुचाने का काम करarent कर रहे गया है, उनके घर में कमाने खाने वाला कोई नहीं है, ऐसे घरों तक युवा मोर्चा, बिंदनगर में, बैढ़न में, ऐसे कई घरों में हम लोग भोजन पहुचाने का काम करते हैं। का प्रयास करते हैं। का रे युवा मोर्चा के सस्वी प्रदेश अद्यक्ष मानी बड़े भाईया बैभा पवार ने हमें चितरंगी की घटना जो पिडित परिवार ने जो मदद मागी थी, वो ट्वीट उन्होंने मुझे किया। और वो फोन करके मुझे बोले कि बिनो ये चितरंगी के कोई परिवार है जिने रासन नहीं है। उन्हें ततकाल रासन उपलब्द कराई जैसे हम लोगों ने उनका ट्वीट देखा और जैसे फोन आया मुझे जानकारी मिली। मैं अपने युवा मुर्चा के मंडल अध्यक्ष प्रविन धर्दुवेदी जी से बात करके सुवा ही उनके घर में 9-10 बजे के बीच में सुवा दूसरे दिन हम लोगों ने उनके घर में चाबल, डाल, आटा, सबजी और निर्मा, साबुन, तेल, नमक ये सब पूरी व्य रिकेट बना करके हम लोग उनके घर तक कहुचाने का काम किये, धन्यवाद विनोच जी, जैसा कि आप देख रहे हैं कि अभी हम जुड़े भारती जंता पार्टी के युवा मुर्चा के जिलाद दक्ष विनोच जी से उन्होंने बताया कि वो किस तरीके से समाज में निकल रहे हैं, जरूरत मंद लोगों तक पहुचने का प्रयाश कर रहे हैं, वो और जहां तक हो सक रहा है, लोगों की लगातार मदद कर रहे हैं, और शिर्फ वैड़न और विंदनगर जैन तक ही सिमित नहीं हैं, वो आगे चल कर भी शिंग्रॉली जिले में जहां से लोग मांग रहे हैं, यह अपने कारिकरता पताधिकारियों द्वारा उन तक मदद पहुचाने का प्रयाश कर रहे हैं, एक तरफ जहां पे प्रशासन हैं और संगठन हैं, लोगों की मदद कर रहे हैं, वहीं पर आप देख सकते हैं कि युवा मोर्चा भी पीछे नहीं है, कदम स विट बिथ हूँ प्राइट वीट एसस फुडवेर, वैरन का एक मात पदस्थान जहां आपको मिलेगा, सभी प्रेंडर सूस, सैंडल्स, वैलेट्स, बेल्ट्स, औल ऐससे सीरी साथ ही पाड़ा के वराइडियो ओप आइटम जो आपके गेटप को देंगी पाफिक लूप तो देर किस बात की आज ही विजट करें हमारे शोरूम हमारा पता है 426 वैडन बिंदनगर रोट धोधी, वैडन सिग्रॉली मदपर्दीश, प्रटे नमबर 9425-177049, 979-8859-2115 सिमरोली जिले में आगया है ग्रोसरी फोरी ओड, फिर देर किस बाती जल्दी विजट करें और पाए सारे ग्रोसरी आइटम में डिसकाउंट और साथ ही ऑनलाइन बिल, पाउंसे ज़्यादा आउटलेश पूरे भारत में, दुकान दुकान में भटकने से छुटकार आबे झालाइन बिल, एम झालाइन याद़।